हेई एवरिवान वेलकम बेक टू माई चैनल आज मैं आप लोग के लिए करने चरतु थी रिलेटेट मेकप लुक लेके आई हूं मैं फेस वसकर की आचुकी हूं एंदेन मैं गुडवाइब्स का टोनर यूज कर दी हूं पूरे फेस को अच्छे से डैब डब करके ब्लेंड कर लूगी और नेक्स में वेसलीन का आइस क्रीम यूज कर दी हूं जो पूरा थंडा मौशराइजर है मैं पूरे अच्छे से फेस पे लगा लोंगी गास पूरा वीडियो मेरा देखेगा तभी आप लोगं को पता चलेगा मैं क्या क्या प्रड़क यूज की हूं और बिना इसकीप के पूरा फुल वीडियो देखेगा और मेरे जो भी मेरे चैनल पर न्यू है प्लीज सस्क्राइब कर दीजेगा और नेक्स्ट में यूज करूंगी इंस टेडिशनल लुक लाने की पूरी कोशिश करूंगी और फैस्टिवल लुक भी प्लीज कमेंट किजेगा लाइक किजेगा शेयर किजेगा और दैन इसके बाद मैं मार्स का पीबी क्रीम यूज करूंगी क्याद मैं फांडेशन यूज नहीं करूंगी बट यह फांडेशन यूज difAlm و अचछे से पूरे पूरे वेस बेट डब करके लगा लोंगी आप लोग इसे ब्रस की हैट से भी सेट करसकते हैं और यूटि ब्लेंडर की है से भी मुझे ब्यूटी ब्लेंडर जादा पसंद आता है इसल में ब्यूटी ब्लेंडर की हैप से पुरे अपने बीबी क्रीम को सट कर लोंगी अटेल के हातों से and then next में use करूंगी कंसीलर यूज करूंगी सौरी मैं बीबी क्रीम का तो आप लोग को बताई निशेटी 01 है मेरा शेड फेर एंड कंसीलर का शेड है मेरा 02 यह हाईलाइटर वाला कंसीलर है जहाँ जहाँ मेरे हाई पॉंट्स है मैं वहीं कंसीलर यूज करूंगी एंड गैस आप लोग बताईए आप लोग कैसा प्लीस गैस मेरे वाइस को इकनोर कीजिएगा मेरे तबेद बहुत दिन से बहुत खराब चल रहा है इसलिए मेरे वीडियो थोड़ा लेट आ रहे है प्लीस आप लोग सपोर्ट कीजिए मैं जल्दी जल्दी अच्छे अच्छे बूरी आप लोग के साथ अच्छे अच्छे कॉंटेल लाते रहूंगी और मैं पूरे कंसेलर को सेट कर ली हूँ अच्छे से और नेक्स्ट मैं यूज करूंगी इंसाइट का ब्लश ये है गाईस 05 strawberry drip shade number है मेरा यह बहुत अच्छा cream blush है गाईस यह भी मेरा फेवरेट बन चुका आप लोग एक बर इसे ट्राई केजिए यह बहुत अच्छा में अपने हाई हाई मतलब मैं अप चीक्स पे नोस पे चीन पे अच्छे से ब्लश को लगा लोंगी और फिंगर की हैसे सेट कर लोंगी देखिए गईस मेरा फेस कितना पिंकी पिंकी हो गया है मुझे बहुत अच्छा लग रहा है आपनों को कैसा लग रहा है कमेंट कीजिएगा एंड मैं अच्छे से पुरे बलश की यूज रिटकी मेक उसे कर लोंगी नेक्स्ट मैं यूज करणकी पाउडर ऊवडर है कर मेरा पाउडर है लेकमे का लेकमे का ँभिंड़ का रोयम पिंग मेरा अपने आइस को अच्छे ने जहां जहां क्यूश होता है वहाँ powder को लगा लूँगी and then एक brush की help से जो भी extra है उसे remove कर लूँगी जैसे मेरा face के की ना दिखे and आप पताइए guys मेरा शारी कैसा लग रही यह actually में दीका सारी है मैं गनशतुती के लिए दीसे में मंगवाई हूँ sorry मैं contour use करना तो बूली गई तो मैं भी contour use कर रही हूँ guys यह जिसे face पे structure आ जाए और मैं contour को अपने face की help से ही अच्छे से blend कर लूँगी क्योंकि cream contour easily face finger की help से ही blend हो जाएगा and guys यह मेरा यहरी जो भी है jewelry सब मेरी मम्मी का है तो मेरा look कैसा लग रहा है बिना skip के फुल लूग देखे बना अपनों मिस कर देंगे and जो भी आप लोग को प्रोटेक्ट के डिटिल्स सही है मुझे comment कीजिगा मैं आप लोग को इसका बताऊंगी क्या है and मैं wet and wild का eyebrow palette यूज करी हूँ मेरा shade is as brown मेरे तो और eyebrow already black है बट जहां जहां मुझे थोड़ा थोड़ा लग रहा है मैं वहां हलका हलका यूज करूंगी और ब्रस की help से इसे काम कर लूँगी मेरे एक eyebrow हो चुका है मेरे second eyebrow पे जो भी मेरे हलके हलके gap से मैं बस उसे feel कर रही हूँ जैसे मेरा फिर ज्यादा मेरा eyebrow ज्यादा केकी ना दिखे मैसे उसे brush कर लूँगी और मेरा eyebrow 10 हो चुका है next मेरे सबसे important मेरा eye makeup में eye makeup करूंगी यह Swiss beauty का eyebrow palette है guys Swiss beauty का eyeshadow palette है मेरा shade is 04 मैं एक brown color लेके brush की help से अपने eye shadow eyelid पे इसे अच्छे से हलकेल के हातों से blend करूंगी eye shadow में सबसे important guys blending का होता अगर आपनों blend अच्छे से करोगे तो बहुत अच्छा eye look होगा ब्राउन चेड लेकि अच्छे से अपने eye shadow को अच्छे से ब्लेंड कर लोंगी एंड इनर पर अपने लोएर कोपने पर अच्छे से ब्राउन चेड को अपलाई करूंगी जिसे कि smokey look आये पूरे अच्छे से मैं eye shadow को लगा लूंगी और आप लोग बताइए यह है नेक्स्ट में यह आइशेडव पैलेट इसमें सारे कलर से तो आप लोग को दिक्कत नहीं होगा मेरा आज यलो में शारी पैन यलो आइशेडव पैलेट यूज कर यूज सीमर शेयर तेगाई देखें मैचिंग हो रहा है मैं दोनों आइस पे अ कुछ अलग-अलग या खराब ना दिखे इसलिए अच्छे से ब्लेंड कर लूगी और नेक्स्ट में यूज करूंगी काजल यह मेबलीन का काजल है गाईस मैं अपने दोनों आइस पे अच्छे से काजल को लगा लूगी एन इसके इनर कॉर्णर में भी अच्छे से आप लोग बताइए आप लोगी कैसा जा रहा है इसका सौट वीडियो मेरे चलंग पर अल्रडी आ गया बट यह मेक अप लूग अभी तक आया नहीं है तो आप लोग प्लीज पूरा वीडियो देखी गा कैसा लगा कमेंड कीजेगा एन मैं उसके बाद यूज करूंगी मे मालाथी लुक में होता है तो आप लोग जब तक आप लोग बिंग लेटर नहीं कर दो लूग तो लुक अच्छा नहीं आएगा इसलिए मैं एक बिंग आइलनेट ड्रॉ कर लूँगी और मेरे दोनों आइस पर अच्छे से पराबर आइलनेट ड्रॉ कर लूँगी जैसे कुछ अलग-अलग ना दिखे यह दोनों आइलनेट डन हो चुका गाइस एंड उसके बाद में यूज करूंगी मस्करा मेबलीन कहीं मस्करा मैं कोई फेक आइलसस अपलाई नहीं करती हूँ गाइस मुझे पसंद भी नहीं है और मुझे अच्छा भी नहीं लगता हूं रेडी मेरे लैसस लमबे भी है तो आप एक तो कोड में यूज करती हूं तो है वी दिखता है देखे गाइस यही मेरा आइज लूप कैसा लगा कमें कीजिएगा एंड इसके बाद में बलश यूज करूंगी मैं एनवाइबे का बलश यूज करूंगी मेरा शेड है जीरो शेवन संड डाउन रेड अगर क्री ब्लेंडर की हल्प से हलके हलके हाथों से डब डब किजिएगा जो भी ऐस्ट्रा है वह ब्लेंडर कम कर देता है नेक्स्ट में यूज करूंगी है यह ये यह है लाइकर है मेरा शेड जीरो वन इस्टेरी सिल्वर देखे मैं ब्रुष की हैट से आइसेड़ अपलाई कर यह में फेस पे चीन पे अपने अपलाई कर रही हूं टीक्स पे गाईस यह कितना मस्त आई सेड़ है देखिए वाव लिटरली वाव मुझे बहुत पसंद आया और में फेस पे अलगी गलो दिख रहा है कुछ केकी और चंकी पार्टिकल्स नहीं है गाईस वाव बहुत मस्त है मे यूज करूंगी लिप लाइनर फेस को लिप्स को एक श्टेक्चर देने के लिए एंड नेक्स्ट में यूज करूंगी लिप्स्टिक है ब्लू हैवन का मैजस्टिक पिंक सेड नंबर 09 मेरे सस्क्राइबर ने मुझे कमेंट किया थे श्रेट के रिव्यू के लिए तो मैं उसी के लिए यह लिप्स्टिक आज यूज करें हूं कैसा लगा बहुत मस्त है अपने ले सकते हैं और मेरा फाइनल लुक में रेडि होका आज यह मेरा फाइनल लुक है कैसा लगा इस कमेंट किजिए माना अर्थी मुल्गी लग रही हूं ना बिना इसकीप के फूल वीड में तब तक के लिए बाइ फ्रेंड्स झाल